क्या जबरा, जाड़ा लगता है? कहता तो था, घर में पुआल पर लेट रहे तो यहाँ क्या लेने आए थे? अब खाओ ठंड, मैं क्या करूँ? जानते थे, मैं यहाँ हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ। दौड़े दौड़े आगे आगे चले आए। अब रो नानी के नाम को।
आप सुन रहे हैं कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफ़र शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, कैसा चल रहा है आपका कहानी जानी अनजानी का सफ़र? मार्च का महीना है और मैं अभी ऋषिकेश में गंगा किनारे कहानियाँ ढूंढ रहा हूँ। जानते हैं दोस्तों, आज से दो महीने पहले IndiPodcaster के यूट्यूब चैनल पर अजय कुमार गुप्ता जी ने एक खूबसूरत सा मैसेज भेजा था। सर, आपकी आवाज़ बहुत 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 प्यारी और सरल और मीठी है। मेरे पापा और दो मामा जी को आपके द्वारा सुनाई गई कहानी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। कृपया मुंशी प्रेमचंद की और कहानियाँ सुनाने की कृपा करें। आपके स्नेह के लिए बहुत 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 धन्यवाद अजय जी। यह मैसेज उन्होंने हमारे थर्टीएथ एपिसोड में मुंशी जी की कहानी Kafan सुनकर कहा था। तो आज उनकी रिक्वेस्ट पर इस शो में फिर से मैं लाया हूँ मुंशी जी के कलम से लिखी एक और कहानी, क्योंकि आप कहे और हम न माने ऐसा कैसे हो सकता है। कहानी जानी अनजानी पर हम जाने अनजाने सब चेहरों को आपके सामने लाने की कोशिश में लगे हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको कहानियाँ अच्छी लग रही होगी। अगर हाँ तो भाई हमें लिखकर बताइए जहाँ भी आप ये कहानी सुन रहे हैं, या फिर ईमेल करें hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। अब जब आपको ये पता चल ही गया है कि कहानी किसकी है तो आपको कहानी का नाम भी बता देते हैं। आज हम पढ़ेंगे पूस की रात। पर कहानी शुरू करने से पहले ध्यान से सुनिए, कहानी जानी अनजानी आपके लिए लेकर आए हैं आज फिर से कुछ खास। पिछले साल हम लाए थे अनकही कहानियाँ प्रतियोगिता, जिसमें आप सबने जमकर हिस्सा लिया और अब हम उससे भी कुछ खास लाए हैं। वो क्या है जानने के लिए बस बने रहिए हमारे साथ एपिसोड के अंत तक। तो चलिए मुंशी प्रेमचंद जी की सबसे लोकप्रिय कहानियों में से एक, पूस की रात के साथ शुरू करते हैं आज की कहानी का सफ़र।
पूस की रात, प्रेमचंद। हल्कू ने आकर स्त्री से कहा सहना आया है, लाओ जो रुपए रखे हैं उसे दे दूँ, किसी तरह गला तो छूटे। मुन्नी झाड़ू लगा रही थी, पीछे फिरकर बोली, तीन ही तो रुपए हैं, दे दोगे तो कंबल कहाँ से आएगा? माघ पूस की रात हार में कैसे कटेगी? उससे कह दो फ़सल पर दे देंगे, अभी नहीं। हल्कू एक क्षण अनिश्चित दशा में खड़ा रहा। पूस सिर पर आ गया। कंबल के बिना हार में रात को वह किसी तरह नहीं जा सकता। मगर सहना मानेगा नहीं, धुड़कियाँ जमावेगा, गालियाँ देगा। बला से जाड़ों में मरेंगे, बला तो सिर से टल जाएगी। यह सोचता हुआ वह अपना भारी भरकम डील लिए हुए, जो उसके नाम को झूठ साबित करता था, स्त्री के समीप आ गया और खुशामद करके बोला, ला दे दे, गला तो छूटे, कंबल के लिए कोई दूसरा उपाय सोचूँगा। मुन्नी उसके पास से दूर हट गई और आँखें तरेरती हुई बोली, कर चुके दूसरा उपाय, जरा सुनू तो कौन सा उपाय करोगे? कोई खैरात दे देगा कंबल, न जाने कितनी बाकी है जो किसी तरह चुकने ही नहीं आती। मैं कहती हूँ, तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते? मर मर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो। चलो छुट्टी हुई, बाकी चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है। पेट के लिए मजूरी करो, ऐसी खेती से बाज आए, मैं रुपए ना दूँगी, न दूँगी। हल्कू उदास होकर बोला, तो क्या गाली खाऊं? मुन्नी ने तड़प कर कहा, गा, गाली क्यों देगा? क्या उसका राज है? मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भौएँ ढीली पड़ गई। हल्कू के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था, वह मानो एक भीषण जंतु की भांति उसे घूर रहा था। उसने जाकर आले पर से रुपए निकाले और लाकर हल्कू के हाथ पर रख दिए। फिर बोली, तुम छोड़ दो आपकी से खेती, मजूरी में सुख से एक रोटी तो खाने को मिलेगी, किसी की धौंस से न रहेगी। अच्छी खेती है, मजूरी करके लाओ, वह भी उसी में झोंक दो, उस पर धौंस। हल्कू ने रुपए लिए और इस तरह बाहर चला मानो अपना हृदय निकालकर देने जा रहा हो। उसने मजूरी से एक एक पैसा काट काट कर तीन रुपए कंबल के लिए जमा किए थे। वह आज निकले जा रहे थे। एक एक पग के साथ उसका मस्तक अपनी दीनता के भार से दबा जा रहा था।
पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे भी ठिठुरते हुए मालूम होते थे। हल्कू अपने खेत के किनारे ऊख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बाँस के खटोले पर अपनी पुरानी गाड़े की चादर ओढ़े पड़ा काँप रहा था। खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा पेट में मुँह डाले सर्दी में कू कू कर रहा था। दो में से एक को भी नींद न आती थी। हल्कू ने घुटनियों को गर्दन से चिपकाते हुए कहा, क्या जबरा, जाड़ा लगता है? कहता तो था घर में पुआल पर लेट रहे तो यहाँ क्या लेने आए थे? अब खाओ ठंड, मैं क्या करूँ? जानते थे, मैं यहाँ हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ। दौड़े दौड़े आगे आगे चले आए। अब रो नानी के नाम को। जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई और अपनी कू कू की दीर्घ बनाता हुआ एक बार जम्हाई लेकर चुप हो गया। उसकी श्वान बुद्धि ने शायद ताड़ लिया। स्वामी को मेरी कू कू से नींद नहीं आ रही है। हल्कू ने हाथ निकालकर जबरा की ठंडी पीठ सहलाते हुए कहा, कल से मत आना मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। यह रांड पछुआ न जाने कहाँ से बर्फ़ लिए आ रही है। उठूं फिर एक चिल्लम भरूं, किसी तरह रात तो कटे। आठ चिल्लम तो पी चुका, यह खेती का मज़ा है। और एक एक भगवान ऐसे पड़े हैं जिनके पास जाड़ा जाए तो गर्मी से घबराकर भागे। मोटे मोटे गद्दे, लिहाफ, कंबल, मजाल है जाड़े का गुजर हो जाए। तकदीर की खूबी, मजूरी हम करें, मज़ा दूसरे लूटे। हल्कू उठा, गड्ढे में से जरा सी आग निकालकर चिल्लम भरी। जबरा भी उठ बैठा। हल्कू ने चिल्लम पीते हुए कहा, पिएगा चिल्लम? जाड़ा तो क्या जाता है, जरा मन बदल जाता है। जबरा ने उसके मुँह की ओर प्रेम से छलकती हुई आँखों से देखा। आज और जाड़ा खा ले, कल से मैं यहाँ पुआल बिछा दूँगा, उसी में घुसकर बैठना, तब जाड़ा ना लगेगा। जबरा ने अपने पंजे उसकी घुटनियों पर रख दिए और उसके मुँह के पास अपना मुँह ले गया। हल्कू को उसकी गर्म सांस लगी। चिल्लम पीकर हल्कू फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ हो, अब की सो जाऊँगा। पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कंपन होने लगी। कभी इस करवट लेटता, कभी उस करवट, पर जाड़ा किसी पिशाच की भांति उसकी छाती को दबाए हुए था।
जब किसी तरह न रहा गया तो उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपाकर उसे अपनी गोद में सुला लिया। कुत्ते की देह से जाने कैसी दुर्गंध आ रही थी, पर वह उसे अपनी गोद में चिपटाए हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों से उसे न मिला था। जबरा शायद यह समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हल्कू की पवित्र आत्मा में तो कुत्ते के प्रति घृणा की गंध तक न थी। अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई को भी वह इतनी ही तत्परता से गले लगाता। वह अपनी दीनता से आहत न था, जिसने आज उसे इस दशा को पहुँचा दिया। नहीं, इस अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए थे और उनका एक एक अणु प्रकाश में चमक रहा था। सहसा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई। इस विशेष आत्मीयता ने उसमें एक नई स्फूर्ति पैदा कर दी थी, जो हवा के ठंडे झोंकों को तुच्छ समझती थी। वह झपट कर उठा और छपरी से बाहर आकर भौंकने लगा। हल्कू ने उसे कई बार चुमकार कर बुलाया, पर वह उसके पास न आया। हार में चारों तरफ़ दौड़ दौड़ कर भौंकता रहा। एक क्षण के लिए आ भी जाता तो तुरंत ही फिर दौड़ता। कर्तव्य उसके हृदय में अरमान की भांति उछल रहा था। एक घंटा और गुजर गया। रात ने शीत को हवा से धतकाना शुरू किया। हल्कू उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर को उसमें छिपा लिया। फिर भी ठंड कम न हुई। ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है। धमनियों में रक्त की जगह हिम बह रहा है। उसने झुककर आकाश की ओर देखा, अभी कितनी रात बाकी है। सप्तर्षि अभी आकाश में आधे भी नहीं चढ़े। ऊपर आ जावेंगे तब कहीं सवेरा होगा। अभी पहर से ऊपर रात है। हल्कू के खेत से कोई एक गोली के टप्पे पर आमों का एक बाग था। पतझड़ शुरू हो गई थी। बाग में पत्तियों का ढेर लगा हुआ था। हल्कू ने सोचा, चलकर पत्तियाँ बटोरूं और उन्हें जलाकर खूब तापूं। रात को कोई मुझे पत्तियाँ बटोरते देखेगा तो समझेगा कोई भूत है। कौन जाने कौन जानवर ही छिपा बैठा हो। मगर अब तो बैठे नहीं रहा जाता। उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड़ लिए और उनका एक झाड़ू बनाकर हाथ में सुलगता हुआ उपला लिए बगीचे की तरफ़ चला। जबरा ने उसे आते देखा तो पास आया और दुम हिलाने लगा। हल्कू ने कहा, अब तो नहीं रहा जाता जबरू। चलो बगीचे में पत्तियाँ बटोर कर तापे। टांठे हो जाएँगे तो फिर आकर सोएँगे। अभी तो बहुत रात है।
जबरा ने कूकू करके सहमति प्रकट की और आगे आगे बगीचे की ओर चला। बगीचे में खूब अंधेरा छाया हुआ था और अंधकार में निर्दय पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जाता था। वृक्षों से ओस की बूंद टप टप नीचे टपक रही थी। एकाएक एक झोंका मेहंदी के फूलों की खुशबू लिए हुए आया। हल्कू ने कहा, कैसी अच्छी महक आई जबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंध आ रही है। जबरा को कहीं ज़मीन पर एक हड्डी पड़ी मिल गई थी, उसे चिंचोड़ रहा था। हल्कू ने आग ज़मीन पर रख दी और पत्तियाँ बटोरने लगा। जरा देर में पत्तियों का ढेर लग गया। हाथ ठिठुरे जाते थे, नंगे पाँव गले जाते थे और वह पत्तियों का पहाड़ खड़ा कर रहा था। इसी अलाव में वह ठंड को जलाकर भस्म कर देगा। थोड़ी देर में अलाव जल उठा। उसकी लौ ऊपर वाले वृक्ष की पत्तियों को छू छू कर भागने लगी। उस अस्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते थे, मानो उस अतः अंधकार को अपने सिरों पर संभाले हुए हो। अंधकार के उस अनंत सागर में यह प्रकाश एक नौका के समान हिलता, मचलता हुआ जान पड़ता था। हल्कू अलाव के सामने बैठ आग ताप रहा था। एक क्षण में उसने दोहर उठाकर बगल में दबा ली, दोनों पाँव फैला दिए, मानो ठंड को ललकार रहा हो। तेरे जी में जो आए सो कर। ठंड की असीम शक्ति पर वह विजय पाकर विजय गर्व को हृदय में छिपा न सकता था। उसने जबरा से कहा, क्यों जब्बर, अब ठंड नहीं लग रही है? जब्बर ने कूकू करके मानो कहा, अब क्या ठंड लगती ही रहेगी? पहले से यह उपाय न सूझा, नहीं इतनी ठंड क्यों खाते? जब्बर ने पूछ हिलाया अच्छा आओ, इस अलाव को कूद कर पार करे, देखे कौन निकल जाता है। अगर जल गए बच्चा तो मैं दवा न करूँगा। जब्बर ने उस अग्नि राशि की ओर कातर नेत्रों से देखा। मुन्नी से कल ना कह देना, नहीं तो लड़ाई करेगी। यह कहता हुआ वह उछला और उस अलाव के ऊपर से साफ़ निकल गया। पैरों में जरा लपट लगी, पर वह कोई बात न थी। जबरा आग के गिर्द घूमकर उसके पास आ खड़ा हुआ। हल्कू ने कहा, चलो चलो, इसकी सही नहीं, ऊपर से कूद कर आओ। वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया।
पत्तियाँ जल चुकी थी। बगीचे में फिर अंधेरा छा गया था। राख के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी, जो हवा का झोंका आ जाने पर जरा जाग उठती थी, पर एक क्षण में फिर आँखें बंद कर लेती थी। हल्कू ने फिर चादर ओढ़ ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीत गुनगुनाने लगा। उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर ज्यों-ज्यों शीत बढ़ती जाती, उसे आलस्य दबाए लेता था। जबरा ज़ोर से भौंक कर खेत की ओर भागा। हल्कू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक झुंड खेत में आया है। शायद नील गायों का झुंड था। उनके कूदने दौड़ने की आवाज़ साफ़ कान में आ रही थी। फिर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में चर रही हैं। उनके चबाने की आवाज़ चर चर सुनाई देने लगी। उसने दिल में कहा, नहीं, जबरा के होते हुए कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता। नोच ही डाले, मुझे भ्रम हो रहा है। कहा? अब तो कुछ नहीं सुनाई देता। मुझे भी कैसा धोखा हुआ। उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई, जबरा जबरा। जबरा भौंकता रहा, उसके पास न आया। फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली। अब वह अपने को धोखा न दे सका। उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था। कैसा दंदाया हुआ था। इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दौड़ना असह्य जान पड़ा। वह अपनी जगह से न हिला। उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई, ली हो ली हो ली हो। जबरा फिर भौंक उठा। जानवर खेत चर रहे थे। फ़सल तैयार है। कैसी अच्छी खेती थी, पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश किए डालते हैं। हल्कू पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला, पर एकाएक हवा का एक ऐसा ठंडा चुभने वाला बिच्छू के डंक का सा झोंका आया कि वह फिर बुझते हुए अलाव के पास आ बैठा और राख को कुरेद कर अपनी ठंडी देह में गरमाने लगा। जबरा अपना गला फाड़ डालता था, नीलगाय खेत का सफ़ाई किए डालती थी और हल्कू गर्म राख के पास शांत बैठा हुआ था। आक्रमणीयता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ़ से जकड़ रखा था। उसी राख के पास गर्म ज़मीन पर वह चादर ओढ़कर सो गया। सवेरे जब उसकी नींद खुली तब चारों तरफ़ धूप फैल गई थी और मुन्नी कह रही थी, क्या आज सोते ही रहोगे? तुम यहाँ आकर रम गए और उधर सारा खेत चौपट हो गया। हल्कू ने उठकर कहा, क्या तू खेत से होकर आ रही है? हाँ, सारे खेत का सर्वनाश हो गया। भला ऐसा भी कोई सोता है? तुम्हारे यहाँ मड़ैया डालने से क्या हुआ?
हल्कू ने बहाना किया, मैं मैं मरते मरते बचा, तुझे अपने खेत की पड़ी है। पेट में ऐसा दर्द हुआ कि मैं ही जानता हूँ। दोनों फिर खेत के डांड पर आए। देखा सारा खेत रौंदा पड़ा हुआ है और जबरा मड़ैया के नीचे चित लेटा हुआ है। मानो प्राण ही ना हो। दोनों खेत की दशा देख रहे थे। मुन्नी के मुख पर उदासी छाई थी, पर हल्कू प्रसन्न था। मुन्नी ने चिंतित होकर कहा, अब मजूरी करके माल गुजारी भरनी पड़ेगी। हल्कू ने प्रसन्न मुख से कहा, रात को ठंड में यहाँ सोना तो ना पड़ेगा। कैसी लगी आपको ये कहानी? क्या आपने कुछ महसूस किया हल्कू के लिए? ये कहानी किसानों की ज़िंदगी की एक झलक दिखाती है कि कैसे वो बिना किसी उम्मीद के हर अन्याय से लड़कर खेती करते हैं और अपनी ज़िंदगी काटते हैं। पिछले कई महीनों से ऐसे ही किसान अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। क्या राय है आपकी इस बारे में? आप हमें ज़रूर लिखकर बताएँ। Hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। अब चलिए हमारे खास घोषणा की बारी। कहानी जानी अनजानी लेकर आए हैं बोलती चिट्ठियाँ। जी हाँ, मैंने कहा चिट्ठियाँ। आजकल के ईमेल के वक्त में ये सुनकर कुछ अजीब लगा या अपना सा लगा। जहाँ कहानियों ने आपको पुराने दिनों से जोड़ा, क्यों ना आप और हम जुड़ जाएँ कुछ चिट्ठियों के साथ भी। वो पुरानी चिट्ठियाँ जो है आपके करीब आपके किसी बक्से में बंद, जिन्हें शायद आपने कभी किसी को भेजा नहीं या किसी ने आपको बड़े प्यार से भेजा हो, या फिर आप किसी को कोई पैगाम भेजना चाहते हो। क्यों ना उन चिट्ठियों में हम एक नई जान डाल दें कहानी जानी अनजानी पर। तो फिर से हम लेकर आए हैं बोलती चिट्ठियाँ, जिसमें आप हमसे साझा करेंगे वो चिट्ठियाँ जो आपके दोस्त, जीवन साथी, भाई, बहन, माता या पिता ने आपको कभी लिखी हो या आपने किसी को लिखी हो पर भेज ना पाए हो या फिर अब भी भेजना चाहते हो। हम पढ़ेंगे कुछ चुनिंदा चिट्ठियाँ यहाँ कहानी जानी अनजानी पर। अब आप ये चिट्ठियाँ हमसे कब, कैसे और कहाँ शेयर करेंगे, इसकी जानकारी हम जल्द ही आपको देंगे पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और आने वाले एपिसोड्स में भी। तो ढूंढ निकालिए उन चिट्ठियों को और बने रहिए हमारे साथ। इसी नोट पर अगले हफ़्ते एक नई कहानी के साथ मिलने का वादा देकर मैं आपसे विदा लेता हूँ। हर शुक्रवार आप तक नई कहानियाँ लाने का श्रेय मैं अपनी टीम को देना चाहूँगा। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं देवांशी बत्रा।
आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।